हेलो गाइस, तो आज हम करेंगे क्लास टेंथ साइंस का chapter number second acid and bases का। आज हम जो ये देखेंगे कि एसिड्स किन किन मेटल्स के साथ रिएक्ट करते हैं, बेसिस किन किन मेटल्स के साथ रिएक्ट करते हैं। तो ये हमारा लेक्चर नंबर फोर्थ है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है reaction of acid with metals. Metals के साथ एसिड कैसे रिएक्ट करते हैं ये पढ़ेंगे। सबसे पहले हम acid plus metal gives salt plus hydrogen gas. जब एसिड मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो क्या देते हैं? सेल्ट देते हैं और हाइड्रोजन गैस देते हैं। एग्जाम्पल है two H C L plus Z N, Z N C L two plus H two. ये देखिए एच सी एल एक एसिड है, hydrochloric acid, Z N zinc metal है, तो सेल्ट क्या बनेगा? जिंक क्लोराइड, ठीक है, और हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। The hydrogen gas released can be tested by bringing candle near gas bubbles, it burns with a pop sound. हम हाइड्रोजन गैस का टेस्ट कैसे कर सकते हैं कि ये हाइड्रोजन गैस रिलीज हुई है? अगर हम इसके पास कैंडल लेकर आते हैं, इसके गैस बबल्स के पास अगर हम कैंडल लेकर आते हैं तो ये पॉप साउंड के साथ बर्न करेगी। All acids release H two gas with metals except H N O three which forms water as it is a sharing oxidizing acid, that is it oxidizes H two to H two O. देखिए इसमें क्या बताया गया है हमें कि जो सारे एसिड्स होते हैं वो एच टू गैस रिलीज करते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने आपको ऊपर बताया, मेटल्स के साथ रिएक्ट करने पर एच एन ओ थ्री के अलावा बाकी सारे acids H two gas release करते हैं, पर एच एन ओ थ्री जो है वो एच टू गैस रिलीज नहीं करता, वो वाटर फॉर्म करता है, एच टू ओ फॉर्म करता है, क्योंकि ये एक शेयरिंग ऑक्सीडाइजिंग एसिड है, तो ये ऑक्सीडाइज कर देता है एच टू को एच टू ओ। उसके बाद है हमारा reaction of base with metal. सब पीछे हमने देखा कि एसिड कैसे रिएक्ट करते हैं मेटल के साथ, अब हम देखेंगे बेस कैसे रिएक्ट करते हैं मेटल के साथ। Base plus metal gives salt plus hydrogen gas. Acid plus metal भी हमें सेल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस देता है और बेस प्लस मेटल भी हमें सेल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस देता है। ये बात दोनों में कॉमन हो गई, ये याद रखिएगा। तो इसका एग्जाम्पल दिया हुआ है two N A O H plus Z N gives N A two Z N O two plus H two. Sodium hydroxide है बेस और जेड एन जिंक मेटल है, तो ये मिलकर क्या बनाएंगे? सेल्ट कौन सा बनेगा? सोडियम जिंकेट बनेगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी।
All metals don't react with base. Metals must be more reactive than metals present in base for reaction to take place. सारे, इसमें क्या बोला गया है कि सारे मेटल्स जो हैं वो बेस के साथ रिएक्ट नहीं करते। मेटल्स जो हैं ज़्यादा रिएक्टिव होने चाहिए ताकि वो रिएक्शन हो सके। उसके लिए मेटल्स को ज़्यादा रिएक्टिव होना पड़ता है। सारे मेटल्स नहीं करते हैं रिएक्ट। उसके बाद आता है हमारा reaction of metal metal with carbonate and hydrogen carbonates. Metal का रिएक्शन दिखाया गया कार्बोनेट्स के साथ और हाइड्रोजन कार्बोनेट्स के साथ। मेटल कार्बोनेट्स और metal hydrogen carbonates plus acid क्या बनाते हैं? सल्ट बनाते हैं, वाटर बनाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं। यहाँ एक एग्जांपल दिया हुआ है, दिया हुआ है two H C L plus N A two C O three gives two N A C L plus H two O plus C O two. H C L हो गया acid, hydrochloric acid. N A two C O three हो गया मेटल कार्बोनेट हो गया सोडियम कार्बोनेट। सल्ट क्या है बना यहाँ पर? Sodium chloride, H two O water और C O two carbon dioxide gas बनी है। यहाँ पे एक और एग्जांपल है H C L plus N A H C O three, N A C L plus H two O plus C O two. H C L hydrochloric acid, N A H C O three sodium hydrogen carbonate क्या सल्ट बनाता है? सोडियम क्लोराइड, वाटर और carbon dioxide. CO2 gas can be tested by passing it through lime water. It turns lime water milky. देखिए आपने एनसीईआरटी बुक में वो एक्सपेरिमेंट देखा होगा जिसमें एक मैन दिखाया गया है, जब वो लाइम वाटर में ब्लो कर रहा है एयर को तो वो कुछ देर में मिल्की कलर में चेंज हो गया है। ऐसा क्यों हुआ था उसमें? क्योंकि CO2 gas हमारे मुंह से निकलती है और उसके कारण जो है लाइम वाटर मिल्की हो गया था। तो इसमें भी यही बताया गया कि CO2 gas को टेस्ट किया जाता है। टेस्ट कर सकते हैं हम, अगर लाइम वाटर में से CO2 gas को पास कराया जाए तो वो लाइम वाटर जो है वो मिल्की में कन्वर्ट हो जाएगा। ये देखिए C O H square C O H whole twice plus C C O H whole twice plus C O two C A C O three plus H two O. आगे चलते हैं। When excess CO2 is passed, milkiness disappears due to formation of calcium bicarbonate which is soluble. जब हम उसमें से ज़्यादा CO2 को पास करा देते हैं तो वो जो मिल्कीनेस बनी थी वो भी डिसअपियर हो जाती है। किसकी फॉर्मेशन के कारण? कैल्शियम बाइकार्बन की। कैल्शियम बाइकार्बन की फॉर्मेशन के कारण, जो कि सोल्यूबल होता है। C O C O three plus C O two plus H two O C A H C O three whole twice. Calcium carbonate is present in limestone, chalks, marbles. Calcium carbonate C A C O three होता है, जो कि वो किस किस में प्रेजेंट होता है? लाइमस्टोन में, चॉक्स में और मार्बल्स में। ठीक है, Bases don't react with carbonates and metal hydrogen carbonates. Acid तो करते हैं कार्बोनेट्स और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स के साथ रिएक्ट, पर बेसिस जो होते हैं वो रिएक्ट नहीं करते हैं कार्बोनेट्स के साथ और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स के साथ। तो नेक्स्ट चलते हैं फिर reaction of acid and base with each other. दोनों का एक दूसरे के साथ रिएक्शन क्या होता है? Acid plus base gives salt plus H two O. ये एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी बोला जाता है इसको। एसिड और बेस मिलकर न्यूट्रलाइज कर देते हैं एक दूसरे को, एक दूसरे के रिएक्ट को, रिएक्शन को। तो ये देखिए एग्जांपल दिया हुआ है यहाँ पर एक, H C L plus N A O H gives N A C L plus H two O. यहाँ पे ये एच सी एल एसिड लिया गया है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और एन ए ओ एच बेस लिया गया है जो कि क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो साल्ट क्या बन गया, सोडियम क्लोराइड प्लस वाटर। तो ये हो गया हमारा न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी बोल सकते हैं हम इसे। Reaction of metallic oxides with acids. अब हम देखेंगे एसिड्स के साथ मेटलिक ऑक्साइड्स का reaction. Metal oxide plus acids give salt plus H two O. Metal oxides जो होती हैं, एक बात याद रखिएगा, बेसिक होती है नेचर में। When copper oxide is reacted with dilute HCl, the solution becomes blue green due to formation of copper chloride and copper get dissolved in the solution. जब कॉपर ऑक्साइड रिएक्ट करता है डाइल्यूट HCl के साथ तो सॉल्यूशन ब्लू ग्रीन कलर का हो जाता है। किसकी फॉर्मेशन के कारण? कॉपर क्लोराइड की फॉर्मेशन के कारण, और कॉपर जो है डिसॉल्व हो जाता है सॉल्यूशन के अंदर। उसके बाद आता है reaction of non metallic oxide with base. जो नॉन मेटलिक ऑक्साइड्स होती हैं वो एसिडिक होती हैं नेचर में, और जो मेटलिक ऑक्साइड्स होती हैं वो बेसिक होती हैं नेचर में। ये बात याद रखिएगा। Base plus non metallic oxide gives salt plus water. उसके बाद एक क्वेश्चन है, glucose, alcohol, H C L, H two S O four all contain hydrogen, but H C L and H two S O four conduct electricity while glucose and alcohol does not. इसमें क्या पूछा गया है कि ग्लूकोज, अल्कोहल, एच सी एल और एच टू एस ओ फोर सारे कंटेन करते हैं हाइड्रोजन, पर एच सी एल और H two S O four electricity को कंडक्ट करते हैं, जबकि ग्लूकोज और अल्कोहल नहीं करते। क्यों? इसका रीज़न पूछा गया है। As alcohol and glucose don't produce hydrogen ion in solution while H C L and H two S O four produce H plus ions. देखिए इसमें क्या बोला गया है आंसर में कि अल्कोहल जो और ग्लूकोज होते हैं वो प्रोड्यूस नहीं करते हाइड्रोजन आयंस सॉल्यूशन के अंदर, जबकि एच सी एल और H two S O four produce करते हैं एच प्लस आयंस को। H plus ion thus produced conducts the electricity due to formation of mobile ions, acids and bases conduct electricity. देखिए एच प्लस आयंस प्रोड्यूस होते हैं, इसके कारण जो ये है एच सी एल और H two S O four conduct करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को। इसके कारण H two S O four और H C L acid base के जो आयंस होते हैं वो मूव कर पाते हैं, मोबाइल हो जाते हैं, यानी मूव कर पाते हैं, उनकी मूवमेंट हो पाती है, और इसके कारण वो क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। उसके बाद आता है हमारा acids and bases in water.
When water is added to acid, the acid releases hydrogen ions. It further combines with water molecules and forms hydronium ion. Acid HCl plus H2O gives H3O plus Cl negative. इसमें क्या बताया कि वाटर H2O को जब हम किसी भी एसिड में ऐड करते हैं, जैसे कि ये यहाँ पर दिया हुआ है HCl plus H2O, water में जब हम किसी एसिड को ऐड करते हैं तो एसिड क्या रिलीज़ करता है, हाइड्रोनियम या हाइड्रोजन आयन्स रिलीज़ करता है। फिर ये वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ कंबाइन कर जाता है और वो हम क्या करता है, हाइड्रोनियम आयन्स यानी एच थ्री ओ प्लस। ये देखिए यहाँ पर एच सी एल का एक एच और वाटर का एच टू, तो एच टू और एच वन क्या हो जाएगा, एच थ्री हो जाएगा, आपको पता है। और फिर बच क्या गया, C L, H three O plus बन जाता है हाइड्रोनियम आयन, और सी एल बच जाता है तो क्लोरीन बन जाता है। H plus H two O gives H three O plus, H C L plus H two O. ये देखिए एच और एच टू क्या बन जाएँगे, एच थ्री बन जाएँगे और साथ में ऑक्सीजन ओ प्लस हो गया, और क्या बच गया, सी एल यानी क्लोरीन नेगेटिव, ये बन जाएगा। यहाँ पर ये देखिए यही दिया हुआ है। H plus H two O क्या बनाते हैं, H three O plus. Base लिया है यहाँ पर, ये एसिड लिया था यहाँ पर, अब यहाँ पर बेस का एग्जाम्पल एक N A O H plus H two O, N A plus O H negative. ये देखिए इसमें ये बताया गया है कि एसिड जो है वाटर के साथ मिलकर O plus H three O plus बनाते हैं और बेसिस क्या बनाते हैं, ओ एच नेगेटिव बनाते हैं। ये देखिए N A O H base है, इसने वाटर के साथ रिएक्ट किया तो क्या बनाया है, ओ एच नेगेटिव बनाया है। फिर क्वेश्चन है, acid should not be added to water drop by drop but not water to acid. The process of dissolving an acid or base in water is a highly exothermic process. If water is added to the concentrated acid, may cause the mixture to splash out and cause burns. इसमें देखिए ये बोला गया है कि एसिड को जो है वाटर के अंदर ऐड नहीं करना चाहिए ड्रॉप ड्रॉप करके, और जो वाटर है वो एसिड के अंदर नहीं डाल देना चाहिए एकदम से। ये देखिए यहाँ पर मैंने एसिड दिया, अगर आप इसमें वाटर को डायरेक्ट ऐड कर दोगे, क्योंकि जो एसिड और बेस के अंदर वाटर ऐड करने का काम होता है ना, वो बहुत ज़्यादा हाईली एक्सोथर्मिक होता है, बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है उसके प्रोसेस के अंदर। तो अगर वाटर को अगर आप कॉन्सेंट्रेटेड ज़्यादा एसिड में ऐड करोगे तो उसके कारण क्या होगा, मिक्सचर जो बनेगा वो बहुत ज़्यादा हीट पैदा करेगा और उसके कारण वो जल भी सकता है। क्या भी जल सकता है, जो भी ट्यूब टेस्ट ट्यूब आपने ली हुई है वो जल सकती है, क्योंकि ये बहुत ही हाईली एक्सोथर्मिक होती है। तो नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे पीएच स्केल के बारे में। Bye bye guys.